नमस्ते। अब हम बात करेंगे कि feelings of embarrassment and shame, ठीक है? Embarrasment मतलब आपको बुरा लग रहा है, कुछ आपने कुछ गलत कर दिया अ, तो उसका Embarrasment होता है, या Shame, फीलिंग्स ऑफ Shame, उस किस उसको किस तरह से हम थॉट फील्ड थेरेपी के साथ हील कर सकते हैं। तो थॉट फील्ड थेरेपी क्या है, थॉट फील्ड थेरेपी से हीलिंग कैसे होती है, इस पर मैंने इंट्रोडक्शन वीडियोस बना के रखे हैं, आप वो देख सकते हो। As per doctor Roger Callahan, जिन्होंने ये थॉट फील्ड थेरेपी डिवाइस किया था, Embarrasment और Shame ऑल्दो अपने आप में फीलिंग्स है, बट मोस्टली ये फीलिंग्स एसोसिएट होते हैं दूसरी प्रॉब्लम से, like phobias, traumas and addictions. So as per doctor Roger Callahan कि ये जो एल्गोरिथम्स हैं Embarrasment एंड Shame के, you can try treat it as a supplement to the phobia, trauma, addiction, anxiety related related algorithms, right? But अगर आपको स्टिल Embarrasment ही आपका एक वन प्रॉब्लम है तो आप इस पर टैप कर सकते हो। बट थोड़ा सा सोच लो कि क्या ये Embarrasment किसी फोबिया से आ रहा है या क्या ये Embarrasment किसी ट्रॉमा से आ रहा है। तो पहले ट्रॉमा का एल्गोरिथम करो, ठीक है, एंड या फिर फोबिया का एल्गोरिथम करो। फोबिया, ट्रॉमा, इन सब के एल्गोरिथम्स पे इंडिविजुअल वीडियोस मैंने बनाए हुए हैं, तो आप वो देख सकते हो। आ, अच्छा, Embarrasment और Shame में भी थोड़ा सा डिफरेंस है। Embarrasment जब होता है लोगों को तो उनको ऐसा लगता है कि उन्होंने कुछ गलत किया है, ठीक है। और जब Shame, when a person feels shame, he or she feels wrong और फ्लॉड एज अ पर्सन, कि मतलब एज अ पर्सन ही मेरे मेरे में प्रॉब्लम है, ठीक है। तो वो थोड़ा सा काइंड ऑफ मतलब डिस्टिंक्शन आप ध्यान में रख सकते हो, ठीक है। तो अच्छा, अब हम समझ लेते हैं कि प्रोटोकॉल्स इसका, सॉरी, एल्गोरिथम्स क्या है। देखो, TFT में कैसा रहता है, जैसे ईएफटी में कैसा रहता है, one size fits all approach है, कोई भी प्रॉब्लम लो उसमें आपको सभी पॉइंट्स को टैप करना है। ये थोड़ा स्पेसिफिक है, ज़्यादा प्रिसाइज है। यहाँ पे हर स्पेसिफिक फीलिंग के लिए अलग एल्गोरिथम है। एल्गोरिथम कैसा है, एक कॉम्बिनेशन लॉक की तरह कि अगर आपको उस पर्टिकुलर फीलिंग को हील करना है तो कॉम्बिनेशन लॉक का यही पासवर्ड यूज़ होगा, कोई और पासवर्ड या कोई और नंबर डालोगे तो वो लॉक खुलेगा नहीं। तो Embarrasment का प्रोटोकॉल क्या है, ये मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। Embarrasment का प्रोटोकॉल है अंडर द नोज, ठीक है, ये under the nose five to seven times ऐसा टैप करना है, ठीक है। और Shame का क्या प्रोटोकॉल है, सॉरी एल्गोरिथम है चिन, ठीक है, ये हो गया। तो Embarrasment हो गया, Shame हो गया। अब TFT कैसे करना है, देखो अब आपको TFT में क्या करना है, जैसे Embarrasment या Shame की आपके अंदर फीलिंग्स आए, अगर सपोज फीलिंग्स अभी इस वक्त है तो बहुत अच्छा है, सीधा उसी टाइम पे टैप करो जब वो फीलिंग्स अंदर है। अगर नहीं भी है तो उस फीलिंग को लेके आओ, ठीक है। ऐसे सोचो आप उस जगह पे हो जहां आपको Shame फील हो रहा है, उस पर्सन के साथ हो या उस पर्टिकुलर उस इवेंट पे चले जाओ, ठीक है। माइंड को उधर पीछे लेके जाओ जिस इवेंट में या तो आपने कुछ गलती कर दी, आप पब्लिक स्पीकिंग कर रहे थे तो आपने गलती कर दी, या आप एक कोई सोशल गैदरिंग में थे, वहाँ आपसे कुछ गलती हो गई, कुछ गलत बोल दिया, उस Embarrasment को अपने अंदर लाओ, उससे ट्यून कर लो अपने आप को, ठीक है। कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, TFT में हम कुछ बोलते नहीं है, वो सिर्फ हम ट्यून करते हैं अपनी एनर्जी फील्ड को उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम से। अब उसका एसयूडी मेजर करो, ज़ीरो मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है, दस मतलब मुझे अभी डॉक्टर के पास लेके चलो। तो ज़ीरो से टेन के बीच में आपने डिसाइड कर लिया कि चलो इसका, अ, इसका एसयूडी लेवल है एट। अब आपको क्या करना है कि आपको टैपिंग करनी है। अब टैपिंग जैसे सपोज, अ, हम लोग Embarrasment की टैपिंग कर रहे हैं, तो ये पाँच बार यहाँ पे कर लो, पाँच से सात बार। बहुत ह-, तेज़ भी नहीं करना है, बहुत हल्का भी नहीं करना है। It should be firm but not, it should not hurt, ठीक है। ये आपने टैपिंग कर ली। अब वापस से एसयूडी को मेजर करो, ठीक है। एसयूडी को मेजर करो, अभी कै-, अभी, अभी कैसा है, ठीक है। अभी कम हुआ है, आठ से थोड़ा सा कम हुआ है, वापस से उस Embarrasment में जाओ, उस सिचुएशन में अभी कैसा फीलिंग हो रहा है, ठीक है। पूरा टाइम ये सब करते वक्त अपना ट्यून करते रहो, अपने माइंड को ट्यून रखो उस पर्टिकुलर, क्योंकि आपका एनर्जी फील्ड में जब आता है तो ये टैपिंग करने से वो क्लियर हो जाती है एनर्जी, वो पर्ट्यूबेशन बोलते हैं उसको, वो पर्ट्यूबेशन क्लियर हो जाता है। अच्छा, अब आठ से सपोज छः या उससे कम आया है तो आपको नाइन गैमट प्रोसीजर करना है। नाइन गैमट प्रोसीजर क्या होता है, ये गैमट पॉइंट रहता है दो नकल्स के बीच में, इस गैमट पॉइंट पे ऐसे टैप करते करते आपको कुछ एक्शंस करने हैं। Close your eyes, open your eyes, नीचे देखो राइट साइड, नीचे देखो left side, anti clockwise, clockwise, one two three four five, this becomes the nine gamut procedure. ये नाइन गैमट प्रोसीजर करने के बाद again you will do the measures, ठीक है, ठीक है, ये मेजर कर लो। अब उसका एसयूडी मेजर करो कि अब कहाँ है, ठीक है। अब आ-, आठ से छः है तो अब, अब कहाँ पे पहुंच गया है। अपना अल्टीमेट टारगेट है उसको जीरो पे लेके आने का। अच्छा, अगर आठ से छः नहीं जा रहा है, आठ से सात है या आठ से आठ ही है, तो आपको पीआर रिवर्सल करना है, साइकोलॉजिकल रिवर्सल, ठीक है। तो बेसिकली क्या करना है, ये कराटे स्पॉट है, इस पर पंद्रह बार टैपिंग करो, फिर वापस से आप मेजर्स करो, फिर वापस से मेजर करो कि अभी क्या हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हमको ये कुछ रिवर्सल पॉइंट्स हैं, इस तरह से हमको वापस से टैप करना है। अल्टीमेट टारगेट है हमको जीरो पे लेके जाना है। और जैसे सपोज दो या दो के नीचे आ गया, दो एक, अ, ऐसा आ गया, तो आपको floor to ceiling eye roll करना है। मतलब यहाँ गैमेट स्पॉट पे टैप करते करते ऐसे नीचे देखो आईज को और धीरे धीरे ऊपर लेके जाना है। ये अपने आप में एक रिलैक्सेशन टेक्निक है, ठीक है। तो ये this is the protocol, ठीक है। इस प्रोटोकॉल से जब जब आपको Embarrasment, Shame, फीलिंग्स आया, मैंने आप देखोगे अलग-अलग वीडियोस बना के रखे, एंगर, गिल्ट, रेज, ठीक है, डिप्रेशन, ओसीडी, सबके अलग-अलग एल्गोरिथम्स बना के रखे, वीडियोस दिए हुए मैंने। तो आप ये करो और आपको इससे अच्छे से हीलिंग होगी, है ना। और ये बहुत पावरफुल है। अच्छा, आपको अगर सपोज कुछ लोग एकदम रेजिस्टेंट रहते हैं, ठीक है, ट्रीटमेंट से अगर बिल्कुल रेजिस्टेंट हो, कोई फ़र्क नहीं आ रहा है, तो कॉलरबोन ब्रीथिंग एक्सरसाइज कर सकते हो। कॉलरबोन ब्रीथिंग में मैंने अलग से वीडियो बनाया है, वो देख लेना, वो कॉलरबोन ब्रीथिंग आप कर लेना, ठीक है, उससे हेल्प होगा आपको। देन Embarrasment या Shame आप कर रहे हो तो आपको एंगर की फीलिंग्स आ सकते हैं या गिल्ट की फीलिंग्स आ सकते हैं। तो आपको क्या करना है, वो पर्टिकुलर एल्गोरिथम जो है उस पर्टिकुलर थिंग का, एंगर का या गिल्ट का, उसको लेके आपको उस पर टैपिंग करनी है। तो यू नो उस तरह से हमको करना है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि वन टू वन बेसिस पे आपको मेरे साथ में काम करना है एंड मेरा आपको असिस्टेंस हेल्पफुल रहेगा, तो वन टू वन सेशन भी मैं करता हूँ TFT, तो आप उसमें लिंक है डिस्क्रिप्शन में, तो आप वो लिंक देख के you can book a session with me, ठीक है। तो ये वीडियो आप आई होप आपको हेल्पफुल रहा हो और ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.